दोस्तों, आप सभी का मोस्ट welcome है हमारे इस चैनल पर। प्रिय मित्रों, आज हम बात करेंगे चंद्र कुंडली की। जी हाँ, आपकी chandra kundli Me सूर्य के फल पर हम आज विशेष बात करेंगे कि chandra kundli में सूर्य किस घर में बैठा है, चंद्रमा से कितनी दूरी पर है और उसका क्या फल आपको मिलने वाला है, सूर्य किस प्रकार के फल आपको आ, आपको शुभ या अशुभ फलों को दे सकता है और उसके अकॉर्डिंग आप रेमेडीज़ करके अपने सूर्य को अच्छा या चंद्रमा को अच्छा कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में संपूर्ण चीज़ें, लेकिन उससे पहले आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। दोस्तों, आइए जानते हैं सबसे पहले चंद्रमा, जिनके जन्म समय में, यानी कि जब उनका समय जन्म हुआ है उस समय में चंद्र कुंडली में यदि चंद्रमा के साथ यदि सूर्य हैं, आप चंद्र कुंडली में देखिए अपने, और यदि चंद्रमा के साथ यदि सूर्य बैठे हुए हैं चंद्र कुंडली के अंतर्गत, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए फल है कि वह व्यक्ति परदेशवासी होते हैं। जी हाँ, पराये देश में रहने वाले होते हैं, चाहे देश विदेश या अन्य राज्यों में विदेशों में रहने वाले होते हैं और अपने घर परिवार से या अपने कुटुंब से दूर होते हैं और काफ़ी सुखी ऐसे व्यक्ति होते हैं। काफ़ी नामी होती है, बहुत नाम, यश, ऐश्वर्य, दौलत, शोहरत उनके पास में होता है। काफ़ी भोगी होते हैं, अनेक प्रकार के जो भी सुख साधन हैं उनको भोगने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं, तो सुखी आप उन्हें कह सकते हैं। लेकिन कलह करने वाले होते हैं, दूसरों के मध्य या अपने परिवार के मध्य जो है जल्दी से किसी भी छोटी सी बात को लेकर के काफ़ी कलेश करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं और अपने पुत्र या पुत्रियों से कम ऐसे व्यक्तियों की बनती है, यानी कि आपस में तालमेल अच्छा नहीं रह पाता। चंद्रमा से चंद्र कुंडली में चंद्रमा से दूसरे घर में, दूसरे भाव में यदि चंद्रमा, यदि सूर्य होता है चंद्रमा से, तो ऐसे जातक जातिकाएं जो है बहुत नौकर चाकरों को पालने वाले, बहुत नौकर चाकरों से युक्त होते हैं, बहुत ही ऐसे यशस्वी होते हैं, यानी कि इनके जो गुण हैं इनके जो काम हैं, जो भी ये वर्क करते हैं, उसके कारण इनकी सहनशीलता, इनका हेल्प करने वाला भाव, इनके जो शुभ गुण हैं, उसके कारण काफ़ी ये आ, समाज में काफ़ी नामी व्यक्ति होते हैं और इनका यश जो है, कर्मों का यश काफ़ी फैला होता है। इसलिए लोग इन्हें एक राजा के समान समस्त संपदाएं ऐसे लोगों के पास में होती है। चंद्रमा, chandra kundli में चंद्रमा से यदि तीसरे घर में यदि सूर्य हो तो ऐसे व्यक्ति सुवर्ण रखने वाले, सोना चांदी आदि जेवरात से युक्त होते हैं, बहुत ही अत्यंत पवित्र कर्म करने वाले होते हैं। इनके जो काम होते हैं बहुत शुभ, सत्य और सत्य निष्ठा के साथ में कर्मठ ऐसे व्यक्ति होते हैं और बहुत ही पवित्र और अच्छे काम, अच्छे गुणों से युक्त ऐसे व्यक्ति होते हैं और एक राजा के ही समान इनके पास संपदा, दौलत, शोहरत और ये सारी चीज़ें इनके पास में होती हैं और काफ़ी अच्छा, सुखी और वैभवशाली जीवन जीते हैं। यदि chandra kundli में दोस्तों चंद्रमा से चौथे घर में यदि सूर्य हो तो वो माता के लिए काफ़ी हानिकारक ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनका चंद्रमा से चौथे घर में सूर्य है तो माता के लिए भी काफ़ी कष्टकारक होते हैं। माता को जो है इनके जन्म समय में जो है या जन्म लेने से काफ़ी कष्ट होता है और माता को विनाशक भी हो सकते हैं। और यदि माता स्वस्थ रहती है, माता ठीक रहती है तो बाद में ये जाकर के माता से इनकी अनबन रहती है, मिसअंडरस्टैंडिंग रहती है और अभक्त होते हैं, माता के प्रति काफ़ी कठोर और निर्दयी ऐसे व्यक्ति होते हैं। दोस्तों, जन्म समय में यदि चंद्रमा, chandra kundli में चंद्रमा से पांचवें घर में यदि सूर्य हो तो वो आ, ऐसे व्यक्ति, लड़का या लड़की जो भी हैं जिनकी कुंडली है जातक जातिका, वो कन्याओं को काफ़ी दुखी करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। यानी कि स्त्री जाति को या फिर कन्याओं को काफ़ी परेशान और दुखी या फिर कोई हानि पहुंचाने वाले व्यक्ति होते हैं, ऐसा इनका स्वभाव होता है। और पुत्रों के प्रति, लड़कों के प्रति काफ़ी स्नेह और बहुत सारे पुत्रों वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। प्रिय मित्रों, चंद्रमा से यदि छठवें घर में यदि सूर्य बैठे हों तो ये व्यक्ति अपने शत्रुओं पर हमेशा भारी पड़ने वाले, अपने शत्रुओं को जीतने वाले और लड़ाई, किसी भी प्रकार का कोई युद्ध हो, कोई बैटल हो, उसमें जीतने वाले और अपने शुभ कर्म और क्षत्रियोचित कर्म करने वाले होते हैं। यानी कि आ, कोई सेना में या सेना से संबंधित पुलिस इत्यादि में जो है ये लोग एक सोल्जर के रूप में कार्यरत होने वाले होते हैं। चंद्रमा से यदि सप्तम घर में यदि chandra kundli Me सूर्य है तो दोस्तों ऐसे व्यक्तियों की स्त्री, पत्नी या पति जो है बहुत ही सुशील स्वभाव वाले, बहुत सुंदर और बहुत अच्छे रूपवान होते हैं। और ऐसे व्यक्ति स्वयं भी बहुत सुशील, शुभ कर्म करने वाले, बहुत सौम्य स्वभाव इनका होता है, मीठा स्वभाव और राजा के समान बहुत ही वैभवशाली व्यक्ति होते हैं। चंद्र कुंडली में दोस्तों यदि चंद्रमा से अष्टम घर में, आठवें घर में यदि सूर्य बैठे हों तो ऐसे मनुष्य आ, हमेशा कलेश करने वाले होते हैं। कलेश को उत्पन्न करने वाले, लड़ाई झगड़ा, अत्यंत कलह कलेश से युक्त होते हैं। और शरीर में भी ऐसे लोगों के बहुत सारे कष्ट और व्याधियां, रोग उत्पन्न होते रहते हैं, जिसके कारण काफ़ी शारीरिक रूप से काफ़ी परेशान आप इन्हें देख सकते हैं। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से नौवें घर में यदि सूर्य हो तो ऐसे जातक जातिकाएं धर्मात्मा, धर्म के कामों में आगे, पूजा पाठ, हवन इत्यादि ऐसे व्रत त्योहार ऐसे कार्यों में बहुत आगे रहने वाले होते हैं। धर्म के काम करने वाले, हमेशा सत्य का सहारा, सत्यवक्ता ऐसे लोग होते हैं और अपने बंधु, मान, भाई बहन, कुटुंब परिवार को कलेश देने वाले, उनसे द्वेष रखने वाले होते हैं। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से दसवें घर में यदि सूर्य हो तो उस मनुष्य के द्वार पर आ, हमेशा बड़े-बड़े लोग आते रहते हैं, उनका संग करते रहते हैं, उनके व्यापार में, उनके घर में अच्छे बहुत ऊंचे-ऊंचे और बड़े-बड़े मानी, तपस्वी, यशस्वी, मनस्वी और पैसे बिजनेसमैन ऐसे लोग जो हैं, बड़े-बड़े व्यापारी जो है आते जाते रहते हैं। अच्छे लोगों से उठना बैठना और काफ़ी मान सम्मान और यश दुनिया में होता है। चंद्रमा से चंद्र कुंडली में यदि सूर्य ग्यारहवें घर में यदि बैठे हों तो राजनीतिक क्षेत्र में काफ़ी गौरव ऐसे लोगों को प्राप्त होता है। बहुत ही नेम और फेम होता है राजनीतिक पॉलिटिक्स में।
और काफ़ी एक से अधिक विषय सब्जेक्ट्स में बहुत पारंगत, निपुण, एक्सपर्ट और ज्ञाता होते हैं। इसी के साथ में विश्व में काफ़ी विख्यात हो जाते हैं ऐसे लोग और अपने कुल परिवार में काफ़ी सम्मानित, श्रेष्ठ और प्रतिष्ठित व्यक्ति होते हैं। चंद्रमा, चंद्र कुंडली से में चंद्रमा से सूर्य यदि बारहवें घर में हो, ऐसी स्थिति में जन्म लेने वाला मनुष्य आंख से हीन हो सकता है अथवा आंख में कोई ना कोई परेशानी या चोट लगना या फिर जन्म समय से ही आंख, एक आंख नहीं होती है ऐसे लोगों की, काने हो सकते हैं, तेजहीन होते हैं, शरीर में तेज नहीं होता और आ, कम देखने वाले दृष्टि दोष ऐसे लोगों के जीवन में, शरीर में होता है। दोस्तों, तो ये था लग्न कुंडली में चंद्रमा के अकॉर्डिंग सूर्य का फल। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। एनालिसिस के लिए, कोई अनुष्ठान करना कराने के लिए या फिर अपने ग्रहों की रेमेडीज, वैदिक रेमेडीज कराने के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, यदि भी अभी भी आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर दीजिए और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के जरिए। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। दोस्तों, आप सभी का मोस्ट वेलकम है मेरे इस चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष एडिशनल बातें। प्रिय दर्शकों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं chandra kundali के मध्य मंगल का शुभ फल बारह भावगत, प्रथम से और बारह भावगत कहीं भी यदि मंगल बैठा हो तो उसका क्या शुभत्व आपको प्रदान होगा, क्या फल मिलेंगे, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से। तो बने रहिए, टिके रहिए वीडियो पर और आपसे प्रार्थना है, यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ जल्दी से वीडियो के नीचे दिए लाल बटन सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें, प्रेस करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट करें ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस चंद्र भौम फल को। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। चंद्रमा के साथ मंगल यदि हो दोस्तों तो ऐसे व्यक्ति लाल नेत्र वाले और रक्तस्राव अर्श रोग से युक्त होते हैं। रक्तस्राव मलमूत्र के द्वारा या फिर गले से रक्त निकलना, नाक से रक्त निकलना, इस तरह के रोगों से युक्त होते हैं और काफ़ी रक्त वर्ण वाले होते हैं। उनका शरीर भी हल्का लालिमा लिए होते हैं और लाल लाल नेत्र इन ऐसे लोगों के होते हैं। ये बॉडी का स्ट्रक्चर है, बॉडी का सिस्टम है। चंद्रमा के साथ यदि मंगल हो तो ऐसे व्यक्ति जो है कभी शीतल स्वभाव वाले तो कभी बहुत क्रोधी स्वभाव वाले, ऐसा प्रभाव जो है चंद्र और मंगल का यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा। चंद्रमा से जहाँ चंद्रमा है chandra kundli में, chandra kundli में चंद्रमा यदि चंद्रमा से यदि मंगल दूसरे घर में हो तो उस मनुष्य का जो लड़का होता है, पुत्र होता है, वो भूमि का मालिक और खेती करने वाला होता है। यानी कि खेती से संबंधित जो है उन्हें बहुत अच्छा फल और खेती से संबंधित जगह जायदाद से संबंधित बहुत अच्छा फल चंद्रमा और मंगल के प्रभाव से उनके जीवन में मिलता है और काफ़ी शक्तिशाली होते हैं और मान सम्मान इनके जीवन में दिखाई देता है। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से जहां चंद्रमा बैठा है उससे तृतीय तीसरे घर में यदि मंगल हो तो ऐसे लोग जो है लोगों के भाई बहुत होते हैं। कोई भी जातक जातिका किसी की भी कुंडली हो उसके अकॉर्डिंग जो है ती चार या पांच भाई बहन कुल मिलाकर के होते हैं। काफ़ी ऐसे व्यक्ति स्वयं जो है काफ़ी सुशील होते हैं, बहुत ही संपन्न और सुखी होते हैं अपने जीवन में और एक अच्छा जीवन, वैभवशाली जीवन जीते हैं। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से यदि चौथे भाव में यदि मंगल हो तो आ, सुखहीन व्यक्ति हो जाते हैं। ऐसे व्यक्तियों को भले ही उनके पास जगह जायदाद सब कुछ हो, नाम शोहरत सब कुछ, लेकिन वो अपने शरीर से थोड़ा सा दुखी होते हैं। उनकी माता को थोड़ा काफ़ी कष्ट होता है या माता नहीं होती, माता माता का सुख नहीं मिल पाता और काफ़ी सुखहीन होते हैं, अपने शरीर के लिए सुख नहीं होता, दरिद्र स्वभाव के होते हैं और आ, उनकी स्त्री का जल्दी वियोग हो जाता है। स्त्री से संबंधित या माता से संबंधित काफ़ी खराब फल उनको जीवन में देखने को मिलता है। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से पांचवें घर में यदि मंगल हो तो वह पुरुष पुत्रहीन होते हैं, पुत्र नहीं होता ऐसे लोगों का। और यदि स्त्री के लग्न में ऐसा होता है, यदि आप स्त्री हैं और आपकी चंद्र कुंडली में अगर ऐसा है आ, तो ऐसा योग यानी कि आ, ऐसा योग स्त्रियों को निसंतान बना सकता है। विद्या के मामले स्त्री पुरुषों को बिल्कुल परेशान कर सकता है। विद्या ऐसे लोगों की पूरी नहीं होती है और वाणी में काफ़ी कठोरता और वाणी के द्वारा हमेशा अपराध करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं या अपराध हो जाते हैं, तो इस तरह की सिचुएशन बनती है। तो संतति से यदि कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए रेमेडीज़ करें या हमें स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर आप रेमेडीज़ पूछ सकते हैं संतति संतान के लिए।
दोस्तों, चंद्र कुंडली में जिन व्यक्तियों के चंद्रमा से छठवें घर में यदि मंगल हो तो ऐसे व्यक्ति जो है काफ़ी धर्म के कामों में आगे रहते हैं और अधर्म को दूर करने वाले होते हैं, धर्म के लिए लड़ने भिड़ने वाले होते हैं, हर प्रकार से बहुत शक्तिशाली अपने शरीर से होते हैं, लेकिन रक्त रोग से पीड़ित होते हैं। रक्त वमन या रक्त वोमिटिंग या रक्त से संबंधित कोई ऐसी बीमारियां होती है, रक्तचाप जैसे बीपी हाई डाउन, इस तरह से संबंधित कोई ना कोई बीमारी के शिकार होते हैं। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से सप्तम भाव में यदि सातवें घर में यदि मंगल हो तो उस मनुष्य की स्त्री जो होती हैं, ऐसे व्यक्तियों की स्त्री या पुरुष जो होते हैं वो आ, बहुत दुख दुखी होते हैं, यानी कि शरीर से काफ़ी परेशान होते हैं, शरीर में काफ़ी सारी परेशानियां और दुख बीमारियां होती हैं और अभिप्रायवादिनी होते हैं, दूसरों का हमेशा अच्छा चाहने वाले, लेकिन स्वयं उनको वो शरीर से काफ़ी बहुत वीक होते हैं, तो उसके लिए उपाय करें। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से आठवें घर में यदि मंगल हो तो ऐसा मंगल जो है ऐसे व्यक्तियों के लिए जातक जातक हैं या जातिका जीवघाती बन जाते हैं, यानी कि जीव अपने शरीर को नुकसान देने वाला होता है, स्वास्थ्य की हानि करने वाला ये योग है और अनेक प्रकार की व्याधा व्याधि यानी कि रोग इत्यादि ऐसे शरीर में लगते रहते हैं। काफ़ी पाप पाप कमा अर्जित हो जाते हैं अपने जीवन में, ऐसे कुछ कर्म हठात बलात् करने पड़ते हैं जिसके कारण बहुत सारे पाप इकट्ठे जीवन में हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति शीलहीन भी होते हैं, शील का स्वभाव नहीं होता है, काफ़ी उत्तेजनाजनक और परेशान होने वाला ऐसा स्वभाव लोगों का होता है और सत्य से रहित होते हैं, सत्य न बोलने वाले, सत्य से थोड़ा दूर रहने वाला ये स्वभाव बन जाता है। दोस्तों, चंद्र कुंडली में यदि चंद्रमा चंद्रमा से नौवें घर में यदि मंगल हो तो ये बहुत लक्ष्मीवान योग है और इस लक्ष्मीवान योग में ऐसे व्यक्ति जातक जातिका जो है संपत्तिवान, शक्तिशाली, संपत्तिशाली और बहुत वैभव के कारक यहाँ पर बन जाता है। बहुत सारा वैभव ऐसे लोगों के पास होता है। वृद्ध अवस्था में पुत्रों के द्वारा, पुत्रियों के द्वारा ऐसे व्यक्ति बहुत सुखी होते हैं। यदि चंद्र कुंडली में दोस्तों चंद्रमा से दसवें घर में यदि मंगल हो तो उसके द्वार पर यानी कि उसके घर में समस्त प्रकार का वैभव होता है। बड़े बड़े लोगों का उठना बैठना आना जाना, उसके द्वार पर बड़ी बड़ी गाड़ियां, हाथी, घोड़ी घोड़े ऐसे वाहन खड़े होते हैं, यानी कि संपत्तिवान, वैभवशाली और संपत्तिशाली ऐसे व्यक्ति होते हैं। और इसमें कोई संदेह नहीं कि ये लोग बहुत ही राजा के समान बहुत अमीर होते हैं।
दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से ग्यारहवें घर में एकादश भाव में यदि मंगल हो तो ऐसे व्यक्ति जातक जातिका जो है आ, किसी राज दरबार में या पॉलिटिक्स क्षेत्र में या फिर किसी सेना में, पुलिस में, आ, सरकारी पदों पर बहुत उच्च व्यक्ति होते हैं और बहुत ऊंचा स्थान होता है, कोई लीडरशिप होती है इन लोगों की और बहुत नाम है। ऐसे व्यक्ति जो है बहुत अच्छा शुभ कार्य करने वाले होते हैं, लोक समाज कल्याण के लिए कार्य करते रहते हैं। इससे इनका यश, नयम, फेम दुनिया में फैलता है और सुंदर, शक्तिशाली और सुंदर शरीर के मालिक होते हैं। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से बारहवें घर में यदि मंगल हो तो ऐसे व्यक्ति, ऐसे जातक जातिका माता से काफी दूरी और अभद्र स्वभाव करने वाले होते हैं, दुष्ट स्वभाव के होते हैं। माता से बिल्कुल ऐसे व्यक्तियों की नहीं बनती है। इनकी माता को शारीरिक कष्ट या फिर मानसिक कष्ट देने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं और माता इनसे काफ़ी दुखी होती हैं, लेकिन स्वयं ये काफ़ी धनशाली धनशाली वैभवशाली होते हैं और एक राजा के समान वैभवशाली जीवन में बनते हैं। दोस्तों, ये था मंगल का फल चंद्र कुंडली के अनुसार। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं, कुंडली को एनालिसिस करने के लिए, प्रेडिक्शन के लिए या फिर अपने ग्रहों से संबंधित रेमेडीज प्राप्त करने के लिए, रेमेडीज करवाने के लिए। सो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम वार्तालाप करेंगे चंद्र कुंडली के बारे में। जी हाँ, चंद्र कुंडली में बुध के फल को बताएंगे किस प्रकार से शुभ और अशुभ आपके लिए हो सकता है। मैं हूं आपका दोस्त Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष एडिशनल बातें। प्रिय दर्शकों, हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आ सके सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस कार्यक्रम को। दोस्तों, आइए चंद्र कुंडली में बुध के फल को जानते हैं, किस तरह से शुभ अशुभता ये प्रदान कर सकता है। दोस्तों, चंद्र कुंडली में यदि चंद्रमा के साथ में यदि बुध हो बैठे हुए तो ऐसे व्यक्तियों को, जातक जातिकाओं को बुध जो है बहुत ही सुख जीवन में देते हैं और सुख रूप में जीवन करता है, सुख रूप से युक्त होते हैं। झूठा भाषण करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं, झूठ ही अपने झूठ के माध्यम से अपने कार्यों को बनाने वाले और दूसरों से हमेशा द्वेष करने वाले, किंतु अपने जो इनके कुटुंबी जन होते हैं, परिवार वाले होते हैं, उनका बहुत उनका बहुत प्रिय करने वाले और अच्छा करने वाले, उनका हर प्रकार से सपोर्ट करने वाले, उनका नाम बढ़ाने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। आप जानते हैं दोस्तों कि चंद्रमा, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से यदि दूसरे घर में यदि बुध हों तो जातक को ये जो है काफ़ी धन धान्य के साथ में युक्त कर देते हैं, काफ़ी धनवान वैभवशाली ऐसे व्यक्ति होते हैं। और बंधु, भाई बंधु, सगे प्रेम, इष्ट संबंधी सभी प्राप्त सफल जो बहुत अच्छे देते हैं। लेकिन ये जो है शीत रोग से, ठंड से या हवा से संबंधित, वायु रोग से संबंधित बहुत दुख जीवन या शरीर में झेलते हैं और शीत रोग से या वायु रोग के कारण इन्हें काफ़ी मृत्यु तुल्य व्याधि प्राप्त होती है। चंद्रमा से चंद्र कुंडली में यदि चंद्रमा से तीसरे घर में यदि बुध हों तो दोस्तों ऐसे व्यक्तियों को चंद्रमा जो है धन संपत्ति प्रदान करते हैं, बुध जो है धन संपत्ति बहुत ज़्यादा प्रदान करते हैं और एक राज्य यानी कि बहुत ही शोहरत और दौलत का लाभ इनको देते हैं जीवन में और बहुत बड़े बड़े व्यक्तियों के का संग जीवन में देते हैं, जिससे काफ़ी सम्मानित ये लोग हो जाते हैं। दोस्तों चंद्र कुंडली में चंद्रमा से यदि चौथे घर में बुध हो तो आ, ऐसे आ, लोगों को जो है बुध दशा अंतर्दशा में अपनी दशा अंतर्दशा में बहुत ही सुख प्रदान करते हैं और मातृ कुल से विशेष लाभ करवाते हैं। ये माता के पक्ष से, ननिहाल से, मामा से या माँ से बहुत ही अच्छा लाभ इनको प्राप्त होता है। इनका जीवन बहुत सुखों से परिपूर्ण होता है और सुखी जीवन बिताने में इनका हाथ जो है बुध अपना आशीर्वाद इनको प्रदान करता है। दोस्तों चंद्र कुंडली में चंद्रमा से पांचवें घर में यदि बुध हो तो जातक को, जातिका को, ऐसे जातक जातिकाओं को बुध बहुत अच्छा शुभ फल देते हैं और बुद्धिमान बनाते हैं। काफ़ी माइंडेड, टैलेंटेड और गणित के क्षेत्रों में बहुत अच्छा जीवन में जो है प्रोग्रेस देते हैं। विलक्षण प्रकार का इनका स्वभाव होता है, सबसे अलग हट करके विलक्षण और सूझबूझ कर हर एक कार्य को करने वाले। आ, लेकिन स्त्रियों के प्रति या स्त्रियां पुरुषों के प्रति काफ़ी कामुक होती हैं और वाकपटुता, अपने कार्य को अपने कैसे बनाना है उसकी समझ इनको बहुत अच्छी होती है, अच्छे प्रकार से बोलते हैं, समझाने वाले और अपने जीवन में सुखी व्यक्ति होते हैं। दोस्तों चंद्र कुंडली में चंद्रमा से छठवें घर में यदि बुध हो तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी स्वभाव से कंजूस होते हैं और हर एक चीज़ को अपनी कुतर्क रूपी दिमाग से कुतरने की कोशिश करते हैं। हर किसी की बातों पर पर परंतु किंतु लगाने वाले होते हैं और विवाद से डरने वाले, कहीं लड़ाई झगड़ा हो जाए तो उससे दूर रहने वाले, अपनों का ही साथ छोड़ देने वाले, अंतिम समय में अधिक रोग वाले, शरीर में काफ़ी रोग रहते हैं और दीर्घ नेत्री होते हैं, दूर की सोचने वाले, दूर को की होने वाली चीज़ों को पहले ही जानने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से यदि सातवें घर में बुध हो तो दोस्तों वह मनुष्य स्त्री के वश में रहने वाले होते हैं, काफ़ी कंजूस होते हैं, धनवान बहुत होते हैं जीवन में और एक लंबी आयु को जीने वाले सुखी व्यक्ति होते हैं। chandra kundli में लग्न से अथवा चंद्रमा से आठवें घर में यदि बुध हो तो वो बहुत ही शीत प्रकृति के, ठंडे दिमाग वाले, ठंडे स्वभाव वाले होते हैं और राजाओं में विख्यात होते हैं। कहने का मतलब समाज में बड़े-बड़े लोगों के बीच में उनका नाम आता है और काफ़ी अच्छे कर्म करने वाले, शत्रुओं पर जीत हासिल करने वाले और किसी भी प्रकार का कोई बैटल हो उसमें जीतने वाले और भयकारक होते हैं। इनको काफ़ी डर का भाव इनके अंदर बहुत ज़्यादा होता है, हर एक छोटी-छोटी चीज़ों से डरने का डरपोक स्वभाव हो जाता है। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से नौवें घर में यदि बुध हो तो जातक जातिका को धर्म का विरोधी बना देते हैं। ऐसे लोग अपने ही धर्म से काफ़ी दूर रहते हैं, धर्म का हनन करते हैं, धर्म की निंदा करते हैं और अन्य और के और लोगों के धर्मों को मानने वाले और अपने परिवार को छोड़ करके बाहर के लोगों से विशेष प्रेम और सगे संबंधी बनने का ये स्वभाव बनाने का स्वभाव इनका होता है और अपनों के लिए विरोध करने वाले होते हैं। दोस्तों, चंद्रमा से chandra kundli में चंद्रमा से दसवें घर में यदि बुध हो तो उस मनुष्य का के जीवन में समझो एक राजयोग है और इस राजयोग के कारण वह जो है अपने कुल में श्रेष्ठ माने जाते हैं। बाहर देश विदेशों में उनका नाम होता है, काफ़ी अच्छे गुण करने वाले होते हैं, दौलत, शोहरत, मान, पद, प्रतिष्ठा, ये सारी चीज़ें इनके पास में होती है और एक श्रेष्ठ जीवन जीते हैं। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से ग्यारहवें घर में यदि बुध हों तो दोस्तों ऐसे लोग जो हैं बुध के प्रभाव से आ, अपने जीवन में बहुत सारा लाभ लाभप्रद होते हैं। बहुत सारे प्रकार के लाभ इनको प्राप्त होते हैं, चाहे वो पैसे का हो, धन का हो, मान का हो, पद का हो, प्रतिष्ठा का हो। बुध के कारण जो है अनेक क्षेत्रों में इनको सफलताएं प्राप्त होती हैं और ऐसे मनुष्य जो है भाग्योदय, भाग्यशाली होते हैं। लेकिन इनका भाग्य जो है अक्सर ऐसे जातक और जातिकाओं का भाग्य जो है विवाह के उपरांत यानी कि विवाह के बाद ही खुलता है और उसके बाद में बहुत अच्छे धनवान और वैभवशाली बनते हैं।
प्रिय दर्शकों, Chandra Kundli Me चंद्रमा से बारहवें घर में यदि बुध बैठे हों तो ऐसे मनुष्यों का स्वभाव जो है बुध और चंद्रमा बना देते हैं काफी कृपण। जी हाँ, कृपण यानी कि कंजूस टाइप के ऐसे व्यक्ति होते हैं और ये जो है धर्म के कार्यों में भी, भी या फिर कहीं इन्वेस्टमेंट करनी हो, फालतू खर्चा तो नहीं करते, लेकिन अच्छी जगह भी खर्च अपने धन को नहीं करते, बचा के रखने में भरोसा रखते हैं और भविष्य में जरूरत पड़ेगी इस चीज़ को लेकर के ये जो है अपने धन को हमेशा दबोच के रखते हैं। और इसी कारण बस इनकी संतान भी काफ़ी एजुकेटेड नहीं होती है, सामान्य एजुकेशन लेते हैं और जीवन में विजयी और अच्छा नाम, यश और अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाते। और सब पुत्र पुत्रियां भी समस्त जगह जो है पराजित होते हैं, अपने जीवन में आ, कुछ अच्छा करके नहीं दिखा पाते। तो दोस्तों, ये था बुध का फल चंद्र कुंडली के अकॉर्डिंग। अधिक जानकारी के लिए या फिर कुंडली को एनालिसिस करने के लिए, रेमेडीज जानने के लिए, ग्रहों के उपाय करवाने के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल करें, अपॉइंटमेंट लें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं Chandra Kundli Me गुरु के फल को। जी हाँ, प्रथम लग्न से और द्वादश भावों में गुरुओं का, का क्या क्या फल हो सकता है, किस तरह के शुभ अशुभ लाभ आपको दे सकते हैं, इसके सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। तो बने रहिए, टिके रहिए वीडियो पर। आइए जानते हैं। और इससे पहले कि स्टार्ट करें प्रोग्राम को, आपसे करबद्ध प्रार्थना है कि प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट कीजिए, ताकि इस तरह की एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड नोटिफिकेशन वीडियोस की आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, let's go start the point. स्वागत है दोस्तों आपका इस वीडियो में। हम बात करने वाले हैं Chandra Kundli Me गुरु का फल। जी हाँ, मेष लग्न से यानी पहले लग्न से और बारह भावों में गुरु का, बृहस्पति का, देवगुरु बृहस्पति का क्या शुभ और अशुभ फल हो सकता है, इसके बारे में सारे इंफॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। मैं हूं Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष एडिशनल बातें। जो तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस गुरुफल को। तो दोस्तों, जिनके Chandra Kundli Me चंद्रमा के साथ ही यदि गुरु बैठे हों तो वह व्यक्ति अपने जीवन यानी उनका बहुत स्वस्थ शरीर होता है और एक लंबी आयु को जीने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। रोग नहीं होते शरीर में, रोगों से रहित होते हैं। बहुत वीर प्रकार की प्रकृति, वीर इनके स्वभाव और गुण होते हैं और धन से, अनेकों प्रकार के धन से परिपूर्ण जीवन होता है। अनेक प्रकार आप समझ गए, चाहे वो गाड़ी हो, शोहरत हो, दौलत हो, चाहे वो पशु हो, खेती हो, कुछ भी हो, तो इन सभी प्रकार की दौलतों से युक्त ऐसे व्यक्ति होते हैं। चंद्रमा से दूसरे घर में, chandra kundli में चंद्रमा से दूसरे घर में यदि गुरु हो तो राजाओं के समान ऐसे जातक और जातिकाएं होती हैं। राजाओं के समान इनको मान, पद, प्रतिष्ठा प्राप्त होती है जीवन में। एक लंबी आयु को जीने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं, लेकिन स्वभाव से काफी उग्र होते हैं, जल्दी गुस्सा क्रोध करने वाले होते हैं, महाप्रतापी होते हैं। प्रताप, इनके कार्यों का प्रताप जो है विश्व में, देश दुनिया में फैलता है। एक धर्मात्मा के रूप में होते हैं। अच्छे कार्य और धर्म से संबंधित व्रत, त्योहार, नियम, धर्म, पूजा पाठ इत्यादि में तत्पर होते हैं और पाप कर्म से दूर रहते हैं, पाप कर्म से रहित होते हैं। चंद्र कुंडली में दोस्तों यदि चंद्रमा से तीसरे घर में गुरु हो तो वह पुरुष, ऐसे स्त्रियां, ऐसे पुरुष जो हैं अपने लाइफ पार्टनर के प्रति काफ़ी प्रिय प्रेमी होते हैं और काफ़ी समझदार होते हैं। साथ में जो है अच्छे कपल्स बन करके जीवन जीते हैं। और सत्रहवें वर्ष में पिता पिता की अत्यंत आर्थिक वृद्धि होती है ऐसे व्यक्तियों के जीवन में। इनके पिता के, जिनके ये सिचुएशन कुंडली में है, उनके पिता जो है धनवान होते हैं उनके सत्रह साल के बाद। चंद्र कुंडली में दोस्तों यदि चंद्रमा से चौथे घर में यदि गुरु हैं तो ऐसे जातक जातिकाओं का शरीर जो है सुख से हीन होता है। इनके जीवन में भले ही सब प्रकार की संपदाएं होती हैं, लेकिन फिर भी ये अपने शरीर में सुख को आ, महसूस नहीं करते और दुखी से रहते हैं। माता के पक्ष से इनको काफ़ी कष्ट होता है। माता का प्यार या फिर माता के द्वारा दुलार नहीं बल्कि काफ़ी कष्ट की संभावना जीवन में बनी रहती है। हमेशा दूसरों के लिए कार्य करना, दूसरों के लिए सपोर्ट और दूसरों के लिए हमेशा कार्यरत रहना, ऐसा इनका स्वभाव बन जाता है। चंद्र कुंडली में दोस्तों चंद्रमा से पांचवें घर में यदि गुरु हों तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी बहुत तगड़ी दिव्य दृष्टि वाले होते हैं और इनकी दिव्य दृष्टि बता देती है कि किसके साथ या किसके साथ।
क्या होने वाला है, किस तरह की घटना घट सकती है, ऐसे तेजस्वी होते हैं अपने जीवन में। अधिक पुत्रों पुत्री वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं और स्वभाव से काफी उग्र, तेज और क्रोधित होने वाला स्वभाव इनका होता है, लेकिन अपने जीवन में एक महाधनी व्यक्ति के रूप में प्रोग्रेस पाते हैं। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से छठवें घर में यदि देवगुरु बृहस्पति बैठे हों, जिन जातक और जातिकाओं की chandra kundali में, तो ऐसे व्यक्ति जो है उदासीन होते हैं। हमेशा आप इनको देखेंगे तो उदासीन होते हैं, चाहे कितनी भी खुशी हो या फिर कितना भी दुख हो। ग्रहहीन अपने घर से दूर रहने वाले या फिर घर इनका अपने पास अपना घर नहीं होता है, लेकिन लंबी लेकिन एक लंबी आयु को जीने वाले और भिक्षा आदि जैसे कर्मों से द्वारा जो है धन को प्राप्त करने वाले या फिर इनके अपने ही जो है इनको सपोर्ट करने वाले और सपोर्ट होकर के ही ये अपने जीवन को यापन करते हैं। दोस्तों, चंद्र कुंडली में यदि चंद्रमा से सब सातवें घर में यदि गुरु हो बैठे हुए देवगुरु बृहस्पति, तो ऐसे जातक जातिका बहुत लंबी आयु वाले होते हैं और बहुत ही झूठे में बेकार में व्यय करने वाले, खर्चा करने वाले होते हैं। काफ़ी मोटे लंबे ऊंचे शरीर वाले, स्थूल शरीर वाले, साथ में नपुंसक भी हो सकते हैं। पांडु रोग से, यानी कि जो कहते हैं ना पांडु रोग कहते हैं पीलिया को, तो इस रोग से युक्त होते हैं और घर के मुखिया और काफ़ी रिस्पॉन्सिबल पर्सन होते हैं। समस्त भार इनके कंधों पर होता है। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से आठवें घर में यदि देवगुरु बृहस्पति हों तो शरीर से काफ़ी रोगी होते हैं ऐसे व्यक्ति, शरीर से काफ़ी परेशान होते हैं, बहुत विचार करके ही आगे कार्य करने वाले, बोलने वाले होते हैं। पिता के होने पर भी वह कलेश के भागी होते हैं। माता पिता के साथ में और आशीर्वाद के साथ के बाद भी काफ़ी कलेशों को जीवन में देखते हैं और स्वप्न में भी काफ़ी सुखों को देखने वाले, स्वप्नों में बहुत सारी गणनाएं करने वाले या फिर ख्वाब और सपने देखने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। चंद्र कुंडली में यदि दोस्तों चंद्र कुंड चंद्रमा से नौवें घर में यदि देवगुरु बृहस्पति हों तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही धर्मात्मा होते हैं, धर्म के कार्यों को करने वाले होते हैं, धनवान होते हैं।
और अच्छे मार्ग पर चलना इनको पसंद होता है। अच्छे सुगम मार्गी होते हैं। देव, गुरुजन, माता पिता, ब्राह्मण भक्तों के बहुत सेवक होते हैं। जीवन में बहुत सारा धन कमा करके जीवन को सुखी बनाते हैं। चंद्रमा, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से यदि दसवें घर में देवगुरु बृहस्पति हो तो ऐसे मनुष्य स्त्री और पुत्र को छोड़ करके तपस्या में जाने वाले, साधु बनने वाले, साधु स्वभाव वाले और साधु कर्म को करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनकी कुंडली में चंद्रमा से दसवें घर में यदि देवगुरु बृहस्पति हों तो। दोस्तों, chandra kundli Me चंद्रमा से ग्यारहवें घर में एकादश भाव में यदि देवगुरु बृहस्पति हों तो वह ऐसे व्यक्ति जातक जातिकाएं घोड़े, गाड़ी और अनेक प्रकार की संपदाओं से संबंधित अनेक प्रकार की सवारी प्राप्त करने वाले, गाड़ी, मोटर्स आदि, और राजा के समान सुखी, राजा के समान धन वाले और धन को भोग विलास करने वाले होते हैं। चंद्र कुंडली में दोस्तों चंद्रमा से बारहवें घर में यदि देवगुरु बृहस्पति हों तो ऐसे जातक और जातिक जातिकाएं अपने कुटुंब से, परिवार से, भाई बहनों से विरोध करने वाले होते हैं, लड़ाई झगड़ा करने वाले होते हैं, हमेशा लड़ाई झगड़ा रहता है और शत्रुओं को सुख देने वाले होते हैं। यूं आप कह सकते हैं कि घर का भेदी लंका ढाई वाली बात यहाँ पर बनती है। तो इस प्रकार से ये बृहस्पति के बारह भावगत फलों को मैंने आपसे कहा। अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं फॉर कुंडली एनालिसिस, रेमेडीज की प्राप्ति के लिए या फिर ग्रहों के जाप इत्यादि अनुष्ठान करने के लिए आप हमसे बात करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम वार्तालाप करने वाले हैं chandra kundli में शुक्र का फल। जी हाँ, लग्न से और द्वादश भावगत शुक्र का चंद्र कुंडली में किस प्रकार से शुभ और अशुभ फल आपके जीवन में देखने को मिल सकता है, इस पर हम वार्तालाप करते हैं। और मैं हूं आपका दोस्त Astrologer Sunil Shastri. आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष और एडिशनल बातें। तो दर्शकों, आइए स्टार्ट करते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट भी है मेरी कि यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस एस्ट्रोलॉजी की आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस वार्तालाप को।
दोस्तों, जानते हैं Chandra Kundli Me लग्न से द्वादश भावगत शुक्र का शुभ और अशुभ फल। जिनके Chandra Kundli Me चंद्रमा के साथ प्रथम स्थान पर चंद्रमा के साथ शुक्र यदि हों तो दोस्तों शुक्र का फल यहाँ पर आता है कि उन्हें जल से थोड़ा सा का थोड़ा सा क्या पूरी तरीके से सेफ रहना चाहिए। नदी, तालाब, समुद्र आदि में ज़्यादा किलोल ना करें, ज़्यादा खेलें कूदे ना, ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। यानी कि जल से संबंधित, जल आपको नुकसान करता है किसी भी मायने में, तो जल से थोड़ा, जल की बहुत ज़्यादा राशि जहाँ हो उससे थोड़ा बचने की कोशिश करें और हिंसा से बचने की कोशिश करें, क्योंकि अकारणवश आपके हाथ से किसी जीव या किसी की भी हिंसा होने के चांसेस आपकी कुंडली में बनते हैं और साथ में आपकी बहुत, आपको जो है बहुत बड़ा नुकसान, शारीरिक मृत्युतुल्य व्याधि तक, मृत्युतुल्य तक आपको जो है जल, जल की बहुत ज़्यादा राशि जो है नुकसान पहुंचा सकती है। आप जानते हैं Chandra Kundli Me चंद्रमा से दूसरे घर में यदि शुक्र बैठे हों तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही धनी होते हैं, महाज्ञानी आप इन्हें कह सकते हैं। अनेक प्रकार शास्त्र, धर्म और नीति जैसी चीज़ों के बहुत ही निपुण व्यक्ति होते हैं। साथ में एक से अधिक सब्जेक्ट्स में काफ़ी माहिर होते हैं और काफ़ी माइंडेड, धनी, टैलेंटेड इन्हें कह सकते हैं और बहुत धनवान अपने जीवन में ये लोग होते हैं। एक राजा के समान समस्त प्रकार के वैभव इनके लाइफ में होते हैं, इसमें कोई भी संदेह करने वाली बात ही नहीं है। लग्न Chandra Kundli Me चंद्रमा से तीसरे घर में यदि शुक्र हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही धर्मात्मा होते हैं। दोस्तों, ये जो सारे फल मैं बता रहा हूँ स्त्री और पुरुष के लिए बराबर, जिनके भी हॉरोस्कोप है सभी के लिए बता रहा हूँ। तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही धर्मात्मा होते हैं और बहुत माइंडेड, टैलेंटेड होते हैं, लेकिन ऐसी जातियों जातियों में उत्पन्न होते हैं जहाँ दया धर्म नहीं होता, दया नाम की चीज़ नहीं होती, जैसे कि म्लेच्छ आदि जातियों में उत्पन्न ऐसे व्यक्ति होते हैं और बहुत ही ऐसी जातियों में या ऐसी जात म्लेच्छ आदि जैसी जातियों से धन का लाभ करते हैं, यानी कि नीची जातियों से धन का लाभ अपने जीवन में करते हैं, लेकिन धर्मात्मा अपने धर्म के प्रति बड़े कठोर होते हैं।
Chandra kundli में चंद्रमा से चौथे घर में यदि शुक्र हो तो जातक को कफ से संबंधित रोग बहुत ज़्यादा रहते हैं और कफ रूपी प्रकृति इनकी होती है। एक दुर्बल देह, बिल्कुल पतले दुबले और इम्यूनिटी पावर ऐसे लोगों के अंदर बहुत कम होती है और जैसे जैसे वृद्ध अवस्था को प्राप्त होते हैं, बड़े होते रहते हैं, उम्र बीतती रहती है, उसके उम्र के साथ साथ ही धनवान और अनेक प्रकार के धन कमाने के रास्ते खुलते रहते हैं और खूब ऐश जिंदगी में, आनंद जिंदगी का लेते हैं लोग। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से पांचवें घर में यदि शुक्र है तो दोस्तों आ, ऐसे लोग बहुत सारी कन्याओं को जन्म देते हैं, बहुत सारी कन्याओं के पिता होते हैं, लेकिन धनवान बहुत होते हैं और कुछ ऐसा काम जीवन में करते हैं जिसके कारण इनको अप का अपयश की प्राप्ति होती है, यानी कि बदनामी आ, इनकी होती है। इनके काम से कई बार जो है इनका नाम खराब समाज में होता है। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से छठवें घर में यदि शुक्र हो तो ऐसे भी व्यक्ति ऐसे निंदित कार्य, ऐसे गंदे कार्य करने वाले होते हैं या इनके हाथ से हो जाते हैं, जिनका कि इनको भी अपयश, निंदा और अपमानित होना पड़ता है। साथ में बहुत सारे गंदे कामों में या अभद्र कामों में अपने धन को खर्च करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं और अनेक प्रकार के इनके जीवन में बैटल, युद्ध, परेशानियां, कलह, कलेश, कोर्ट कचहरी से संबंधित प्रॉब्लम्स जो है इनके साथ चलती रहती है और और कई प्रकार के युद्ध जो भी ये लड़ते हैं उनमें लगभग पराजित इनको होना पड़ता है। चंद्र कुंडली में दोस्तों चंद्रमा से सातवें घर में यदि शुक्र हो तो वह मनुष्य अपने लोक में, अपने समाज में, अपने भाई बंधुओं के बीच में बहुत ही श्रेष्ठ व्यक्ति होते हैं, बहुत धार्मिक प्रवृत्ति होते हैं, प्रवृत्ति के होते हैं और बड़े यशस्वी, तपस्वी, मनस्वी और बहुत प्रसिद्ध फेमस व्यक्ति होते हैं। लेकिन इसके साथ साथ में सेना में या किसी और क्षेत्र में ये एक महायोद्धा के रूप में जाने जाते हैं। दान पुण्य करना, लोगों की सहायता करना इनका स्वभाव है और अनेक प्रकार के भोग विलास करने में काफ़ी आसक्त रहते हैं और जीवन में बहुत अधिक धनवान बनते हैं। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से अष्टम स्थान पर यदि आठवें घर में यदि शुक्र हो तो दोस्तों वह मनुष्य यूँ मानिए कि कर्म करने से, किसी पुरुषार्थ करने से, मेहनत करने से काफ़ी डरने वाले होते हैं और मेहनत पुरुषार्थ नहीं करते हैं। और पद प्रतिपद, हर एक पद पर, हर एक कार्य पर शंका करने वाले, संकोच करने वाले और बहुत ज़्यादा शर्म और शर्मीले व्यक्ति होते हैं, चाहे वो स्त्री हो पुरुष हो। और यही शर्म जो है इनको आगे जाने में काफ़ी दिक्कत का सामना इन्हें करना पड़ता है और जीवन में धन पर्याप्त रूप से ही कमा पाते हैं। चंद्र कुंडली में दोस्तों चंद्रमा से नाइन्थ हाउस में यदि शुक्र हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत सारे भाई वाले, एक से अधिक भाई इनके होते हैं, बहुत सारे मित्र जीवन में होते हैं और बहुत सारे बहनों के भी भाई होते हैं, यानी कि खूब लंबा चौड़ा परिवार इनका होता है और इन सभी की सहायता करने वाले, सबको प्रेम करने वाले और भाई बहनों से पालित, भाई बहनों से प्रेरित ये व्यक्ति अपने जीवन में कार्यों को करते हैं और एक बहुत अकस्मात धन प्राप्ति करते रहते हैं और अपने जीवन को आनंदित रूप से अपने परिवार भाई बंधुओं के साथ में व्यतीत करते हैं, सुखी जीवन जीते हैं। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से टेंथ हाउस में, दसवें घर में यदि शुक्र हो तो उस मनुष्य को, उस व्यक्ति को माता और पिता से बहुत सारा सुख धन मिलता है, प्रॉपर्टी प्राप्त होती है और उस प्रॉपर्टी के बल पर एक धनवान पुरुष के रूप में इनका बहुत ही मान सम्मान होता है इस संसार में और बहुत सारे सुख भोग विलास जीवन में करते हैं और एक दीर्घायु प्राप्त होकर के जीवन का आनंद लेते हैं। दोस्तों, चंद्र कुंडली में चंद्रमा से ग्यारहवें घर में यदि शुक्र हो, यदि शुक्र है, जातक है अथवा जातिका कोई भी है, तो वह मनुष्य, वह व्यक्ति एक लंबी आयु को जीने वाला होता है और शत्रुओं से दूर, इनके कोई शत्रु नहीं होते और किसी के ये शत्रु नहीं होते, इन सभी से वर्जित होते हैं। साथ में शरीर, ये चंद्रमा और शुक्र जो है शरीर को इनके स्वस्थ बनाते हैं, कोई भी रोग इन्हें नहीं लगता और एक स्वस्थ व्यक्ति के रूप में अपने जीवन को आनंदित रूप से जीते हैं। चंद्र कुंडली में दोस्तों यदि चंद्रमा बारहवें घर में चंद्रमा से हो, ट्वेल्थ हाउस में हो, तो दोस्तों वह व्यक्ति नारी अथवा पुरुष, ऐसे मनुष्य जो है परस्त्रीगामी, यदि पुरुष है तो दूसरों की स्त्री का हरण करने वाला या फिर लव मैरिज करने वाला, हठात बलात् जबरदस्ती। और इसी प्रकार से यदि आ, कोई पुरुष हो तो यदि कोई स्त्री है तो लव मैरिज जैसी घटनाएं इनके जीवन में घटती हैं और उसके कारण समाज में थोड़ा सा इज्जत डाउन हो जाती है और ज्ञानहीन आप कह सकते हैं, विवेकहीन ऐसे व्यक्ति होते हैं। अपने जीवन में एक दूसरे का साथ दे करके और अपनी मेहनत से धन कमा करके अपने जीवन को ऐसे पति पत्नी जो है जीते हैं और एक अच्छी आयु और अच्छा धन एक रूप में कमा करके और आनंद लेते हैं जीवन का। तो दोस्तों ये थे शुक्र का मेष से द्वादश भाव शुभ फल। और अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। अधिक कुंडली को एनालिसिस करने के लिए, कुंडली में रेमेडीज को जानने के लिए, कुंडली में कुंडली के ग्रहों के से संबंधित पूजा पाठ इत्यादि या ग्रहों से संबंधित रेमेडीज करवाने के लिए, यज्ञ करवाने के लिए आप जो है हमसे बात कर सकते हैं स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे chandra kundli में शनि के फल को। जी हाँ, द्वादश भावगत में पहले घर से और बारह घर तक जो है जो फल शनि के होते हैं, शुभ या अशुभ, वो सभी फलों का हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट करें ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हम भेज सकें सबसे पहले। तो let's go start the discuss. Lovely friends, Chandra Kundli में यदि शनि चंद्रमा के साथ में यदि है, chandra kundli में शनि यदि चंद्रमा के साथ में बैठे हैं, दोनों एक साथ हैं, तो ऐसे जातक जातिकाओं पर प्रभाव पड़ता है शनि का कि ऐसे लोग जो है रोग मुक्त होते हैं। इनका शरीर बहुत शक्तिशाली, इम्यूनिटी पावर बहुत शक्तिशाली, पावरफुल होते हैं। दिमाग से, शरीर से, मन से, तन से, दिल से बड़े दिल वाले होते हैं और धन जो है पर्याप्त मात्रा में ही जीवन में उत्पन्न हो पाता है। बहुत सारी मेहनत करते हैं और अपने जीवन में धन को कमा करके अपनी ज़िंदगी को अच्छी तरीके से जीते हैं और संतोषी पुरुष होते हैं। जितना भी ऐसे व्यक्तियों को मिल जाए उसमें संतोष करने वाले और परमात्मा का धन्यवाद करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। लेकिन भाई बहनों का और इष्ट मित्रों का कुछ कम ही इनको लाभ हो पाता है जीवन में। यदि दोस्तों chandra kundli में चंद्रमा से दूसरे घर में यदि शनि हो तो उनकी माता को बहुत कष्ट ऐसे योग के कारण होता है। या तो माता को कष्ट मृत्यु तुल्य व्याधि होती है, मृत्यु हो जाती है, या फिर यदि स्वस्थ भी रहें तो माता से कुछ खास मातृत्व भाव, प्रेम भाव या किसी प्रकार से आ, कोई भी सहायता या प्रेम प्राप्त नहीं होता ऐसे लोगों को। और ऐसे व्यक्ति जो है कई बार माता जन्म काल में ही आ, माता का साथ छूट जाता है, जिसके कारण जो है किसी किसी जानवर के दूध से ये लोग पालित होते हैं और अपने जीवन को जीते हैं। लेकिन शनि के प्रभाव से ये सब चीज़ें तो उनको होती हैं, लेकिन जीवन में इनका शरीर और शक्तिशाली इतना होता है कि ये किसी भी संकट से जूझ जाते हैं और अपने जीवन में एक राजा के समान पद को प्राप्त करते हैं और बहुत वैभवशाली धनवान बनते हैं। चंद्र कुंडली में दोस्तों यदि चंद्रमा से तृतीय तृतीय घर में, थर्ड हाउस में यदि शनि बैठे हों तो ऐसे मनुष्य आ, ऐसे व्यक्ति जो है जातक जातिकाएं, इनके जीवन में विवाह उपरांत कन्या अधिक होती हैं और हो करके कई बार जो है कन्या समाप्त भी हो जाती हैं। कन्याएं उत्पन्न तो होती हैं लेकिन कन्याएं समाप्त भी हो जाती हैं। कन्याओं की हानि ऐसे लोगों को देखनी पड़ती है। और पुत्र ना की संख्या में होते हैं, यदि हो भी तो एक पुत्र का इनको लाभ प्राप्त होता है। अधिकतर शनि के इस प्रकोप से इनको संतान का सुख बहुत कम मात्रा में मिलता है। दोस्तों Chandra kundli में चंद्रमा से चौथे घर में यदि शनि हो तो ऐसे व्यक्ति जो हैं, नारी हो अथवा पुरुष, ऐसे व्यक्ति जो हैं, ऐसे मनुष्य बहुत महापुरुषार्थी होते हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले, 24 घंटे लगे रहने वाले, बिल्कुल आलस ऐसे लोगों के अंदर नहीं होता और शत्रु पर शत्रु इन्हें देख करके कांपते हैं। इनके जीवन में अपने इनके कोई शत्रु नहीं होते, लेकिन यदि कोई दूसरा इनके प्रति शत्रु भाव यदि रखता है मन में तो ये उसे कभी भी अब अपनी उसकी शत्रुता नहीं करने देते, यानी कि इनके सामने उसके शत्रुओं की शत्रुता खत्म हो जाती है। और अपने जीवन में महापुरुषार्थ करने के कारण काफ़ी नामी और काफ़ी नेम और फेम वाले व्यक्ति अपने जीवन में बनते हैं और एक अच्छे पुरुष मनुष्य के रूप में जीवन में इनका मान सम्मान इनको प्राप्त होता है। चंद्र कुंडली में दोस्तों यदि चंद्रमा से पांचवें घर में यदि शनि बैठे हों तो ऐसे पुरुषों की स्त्रियां जो है काफ़ी तेज, गंभीर स्वभाव की, बड़ी सुंदर, लेकिन श्याम वर्ण, गोरी नहीं, श्याम वर्ण की होती हैं और बहुत ही सुशील और एक लक्ष्मी के समान होती हैं, प्रियवादनी होती हैं। और उसी प्रकार से कन्याओं के लिए भी पुरुष जो है उन्हें जो प्राप्त होते हैं, जो मैरिड लाइफ में जो साथी होते हैं, वो उनके लिए बहुत ही धनवान और एक भाग्यशाली पुरुष के रूप में इनको प्राप्त होता है, जिससे कि इनका वैवाहिक जीवन शनि और चंद्रमा के प्रभाव से बहुत अच्छा रहता है। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से यदि छठवें घर में शनि हो तो ऐसे व्यक्ति जो है घर परिवार से काफ़ी कलेश के भागी होते हैं। ऐसे लोग काफ़ी बहुत सारा कलेश जीवन में देखते हैं और जीवन में कई प्रकार के कष्ट, कष्टों को देखते हैं, कष्टों को सहने वाले होते हैं। लेकिन इसी के साथ में ऐसे लोगों की जो आयु होती है, जो उम्र होती है, वो भी काफ़ी कम होती है। प्रिय दर्शकों, chandra kundli में यदि चंद्रमा से सेवंथ हाउस में यदि शनि महाराज बैठे हों, सैटर्न बैठे हों, तो आ, ऐसे व्यक्ति लगभग मनुष्य हो चाहे स्त्री हो, हमेशा पूजा पाठ, दया, धर्म, सहायता ऐसे कामों में लगे रहते हैं। यानी कि धर्म से संबंधित कार्यों में लगे रहते हैं, धार्मिक व्यक्ति होते हैं, रिलीजन्स होते हैं, दूसरों को देने वाले, दान पुण्य करने वाले, सदा शुभ और सत्य और अच्छे सद आचरण करने वाले ऐसे व्यक्ति, ऐसे मनुष्य होते हैं। और यदि पुरुष है तो ऐसे स्त्री से विवाह होता है जो इनके लिए भाग्य लक्ष्मी, सौभाग्यशाली बन करके इनके पास में आती है। उसी प्रकार से दोस्तों, chandra kundli में यदि चंद्रमा से आठवें घर में शनि हो तो पिता को कष्ट देने वाले ऐसे संतान होती है। जिनके कुंडली में योग बन रहा है वो अपने पिता को, इनके ग्रह जो है उनके पिता को काफ़ी कष्ट देने वाले होते हैं। अपने जीवन में बहुत सारा दान पुण्य, दया, धर्म इत्यादि ये लोग करते हैं और जीवन में एक लोगों का कल्याण करते हैं, स्वयं भी भगवान इनका कल्याण करते हैं और हर प्रकार से इनके पास धन, वैभव, संपत्ति इनके पास में होती है और अच्छे जीवन को व्यतीत करते हैं। दोस्तों, chandra kundli में चंद्रमा से यदि नवें घर में शनि हो तो शनि की कृपा दृष्टि यहाँ पर दशा, अंतर्दशा जब शनि की आती है तो उस समय पर मनुष्य ऐसे मनुष्य भले ही धार्मिक होते हैं, ऐसे मनुष्य बड़े ही तपस्वी मनस्वी और भगवान के प्रति बड़ा प्रेम करने वाले होते हैं, अपने जीवन में अच्छा धन कमाने वाले होते हैं, व्यवसाय करने वाले, बिजनेस करने वाले होते हैं, साथ में बहुत ही दयावान और हेल्प करने वाले ऐसे नारी और पुरुष होते हैं। लेकिन दोस्तों, जब शनि की अंतर्दशा महादशा यदि ऐसे व्यक्तियों के जीवन में आए तो वहाँ पर जो है इन व्यक्तियों को शनि जो है धर्म से उतने समय तक के लिए विहीन कर देते हैं। धर्म से ये लोग धर्म के पथ से हट जाते हैं। ऐसी शनि का यहाँ पर प्रभाव ऐसे व्यक्तियों के ऊपर रहता है। दोस्तों, चंद्र कुंडली में यदि चंद्रमा से दसवें घर में यदि शनि हो, दसवें स्थान में, तो ऐसे व्यक्तियों को शनि राजा के समान बना देता है, राजतुल्य बना देता है। ऐसे व्यक्ति किसी बहुत बड़े पॉलिटिक्स में बहुत बड़े पद पर आसीन होते हैं या फिर समाज में बहुत ही नामी ग्रामी व्यक्ति होते हैं। काफ़ी धन ऐसे लोगों के जीवन में होता है, लेकिन ये व्यक्ति समस्त प्रकार का वैभव इनके पास होता है, उसके बावजूद ये किसी की हेल्प नहीं करते और काफ़ी कृपण कंजूस आप इन्हें कह सकते हैं। अपने धन से, अपने धन को अपने लिए भी ना खर्च करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। चंद्रमा से एकादश ग्यारहवें भाव में यदि शनि हो चंद्र कुंडली में, तो ऐसे जातक जातिकाओं के लिए यहाँ पर फल बनता है। ऐसे व्यक्ति जो है बहुत प्रकार के गाड़ी, मोटर, कार्स के मालिक होते हैं। एक से अधिक वाहन ऐसे लोगों के पास होते हैं। वाहनों के बड़े शौकीन होते हैं, घरों के बड़े शौकीन होते हैं, अनेक प्रकार के व्यवसाय ऐसे होते हैं इनके, और साथ में पशु पक्षी जैसा धन भी इनके पास ऐसे धन से युक्त होते हैं। पशु पशुपालन में बड़े तत्पर और निपुण होते हैं, इनका शौक होता है। बहुत लंबी आयु वाले और जीवन भर सुखी रहने वाले ऐसे व्यक्ति हुआ करते हैं। चंद्र कुंडली में चंद्रमा से यदि बारहवें घर में शनि यदि हैं जिन व्यक्तियों के, जिन मनुष्यों के, तो ऐसे व्यक्ति धन से काफी हीन होते हैं और पर्याप्त मात्रा में जितना जरूरत होती है उसके अकॉर्डिंग धन का, धन की व्यवस्था हो ही जाती है जीवन में। तो आप इन्हें धनहीन भी कह सकते हैं या परमात्मा की कृपा से धन के रूप में इन्हें कुछ ना कुछ प्राप्त होता है, जिससे कि यह अपनी जीविका चला पाते हैं।
अक्सर इनके जीवन में ऐसी बातें होती हैं कि लोगों की हेल्प करने से इनका घर परिवार, इनका जीवन चलता है और काफ़ी पाप के भागी या फिर कुछ ऐसे कर्म इनके होते हैं जिसके कारण जो है इन्हें यश सुयश की प्राप्ति नहीं हो पाती। तो दोस्तों, ये थे शनि के बारह भावगत फल चंद्र कुंडली के अंदर। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं फॉर एनालिसिस कुंडली या रेमेडीज़ को जानने के लिए, रेमेडीज़ करवाने के लिए, ग्रह अनुष्ठान, ग्रह शांति करवाने के लिए, यज्ञ करवाने के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल करें और अपॉइंटमेंट लें। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। दर्शकों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chandra kundli Me राहु का फल प्रथ लग्न से और द्वादश भावगत किस किस घर में राहु बैठे हैं और chandra kundli में किस प्रकार का फल आपके जीवन में देखने को मिलेगा, ये सारी वार्तालाप हम करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। उससे पहले आपसे करबद्ध प्रार्थना है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस एस्ट्रोलॉजी की ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस प्रोग्राम को। दोस्तों, यहाँ पर राहु का जो शुभ और अशुभ फल है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ, लेकिन इसमें आप ये देखिए कि बारह भावगत कुंडली के चंद्र कुंडली के आ, में एक से और बारह भावगत राहु होने के जो फल हैं वो मैं आपको एक साथ यहाँ पर बता रहा हूँ। पाँच टिप्स में, यानी कि पाँच पॉइंट में सभी चीज़ों को मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो राहु की सिचुएशन आप अपनी कुंडली में देखिए मेरे कहे अनुसार, और यहाँ पर शुभ और अशुभ फल को आप जानिए चंद्र कुंडली के अंदर राहु का। और केतु का इसमें विशेष नहीं होगा क्योंकि केतु जो है वो दूसरे ग्रह के अनुसार, केतु को यहाँ छाया ग्रह माना गया है। तो कहा जाता है ज्योतिष में कि केतु अपना कोई फल नहीं देता है, जैसे ग्रहों के साथ में यदि वो होता है उसी प्रकार का फल वो जीवन में देता है। तो केतु को यहाँ पर आ, कोई विशेष प्रकार का फल शुभ या अशुभ देने वाला ग्रह नहीं माना जाता, वो जैसी संगति में आता है वैसा ही यहाँ पर कार्य करता है। तो इसलिए केतु का इसके बाद नहीं आएगा, बल्कि केतु का मैंने आपको पॉइंट बता दिया। अब यहाँ राहु बहुत प्रभावकारक है, तो राहु के ही बारे में मैं आपको पांच पॉइंट में यहाँ पर बता देता हूँ। तो सबसे पहला पॉइंट आप अपनी कुंडली में देखिए, चेक कीजिए कि चंद्रमा से पहले, चंद्रमा से पहले एक घर पहले, समझ गए, जैसे कि लग्न में फर्स्ट हाउस में चंद्रमा है तो बारहवें में राहु है, तो एक घर पहले हो गया ना। तो चंद्रमा से प्रथम या चंद्रमा से दसवें घर में या फिर चंद्रमा से, जहां चंद्रमा chandra kundali में वहां से नौवें घर में राहु हो जिन व्यक्तियों के, तो वो बाल्य काल में और यौवन अवस्था में बहुत ही सुखी होते हैं, बहुत ही अच्छे जीवन को व्यतीत करते हैं। और वृद्ध अवस्था जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती चली जाती है उस उम्र के साथ साथ वो एक धनी रूप में, यानी कि बहुत बड़े व्यापारी या पैसे वाले बनते चले जाते हैं। जितनी उम्र बनती है उसी प्रकार से बहुत ही धनवान और धनशाली बनते जाते हैं। पहला पॉइंट ये था। अब दूसरा पॉइंट इसमें मैं कहता हूँ कि अगर दोस्तों chandra kundali में आ, तीसरे घर में या छठे घर में या फिर ग्यारहवें घर में चंद्रमा से, ठीक है, chandra kundali में चंद्रमा से आ, तीसरे घर में, छठे घर में या ग्यारहवें घर में स्थान में यदि राहु हो तो ऐसे व्यक्तियों को, नारी अथवा पुरुषों को जो है बना देता है एक राजमंत्री, यानी कि पॉलिटिक्स के क्षेत्रों में राहु जो है यहाँ भेजने वाला हो जाता है। और कोई नेता, अभिनेता बहुत बड़े बड़े पदों पर या फिर पॉलिटिक्स के क्षेत्र में बहुत ही नामी ऐसे व्यक्ति होते हैं, खूब धन धान्य से परिपूर्ण होने वाले होते हैं। तो दो टिप्स मैंने आपको यहाँ पर बता दिए, दूसरा भी बता दिया। अब तीसरे टिप्स पर आप चलिए, और वो ये है, तीसरा पॉइंट जो यहाँ पर है वो ये है कि चंद्रमा से, chandra kundali में चंद्रमा से चौथे घर में या फिर सातवें घर में यदि राहु हो तो माता के लिए, पिता के लिए एवं पत्नी के लिए बहुत ही कष्टकारक यहाँ पर हो जाता है राहु। समझिए ना, ये सारे पॉइंट जो है राहु के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ कि राहु कौन कौन से घर में होने से क्या फल आपको मिलता है। अब चौथे पॉइंट की तरफ हम चलते हैं और वो ये है कि चंद्रमा से यदि राहु दूसरे घर में हो, chandra kundali में चंद्रमा से यदि राहु दूसरे घर में हो, आठवें घर में हो या फिर बारहवें घर में यदि राहु हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत सारे धन से युक्त होते हैं, साथ में बहुत सारे लोगों से युक्त होते हैं। ऐसे लोग जो इनके सपोर्ट में हमेशा खड़े रहते हैं, ऐसे लोगों से युक्त होकर भी मनुष्य कभी जीवन में सुखी नहीं रह पाते, चाहे उनके जीवन में कितना ही सुख क्यों ना हो। ये था चौथा पॉइंट राहु का, आप अपनी जन्म कुंड, chandra kundali में जान सकते हैं देख करके। अब पांचवा पॉइंट और लास्ट पॉइंट है वो इस प्रकार से है कि चंद्रमा दोस्तों यदि चंद्रमा से पांचवें स्थान में यदि राहु है chandra kundli में, तो ऐसे व्यक्तियों को जल से बहुत ज़्यादा भय हो जाता है। जल से बहुत ज़्यादा भय हो जाता है और जल से कई बार आ, बचते हैं बाल बाल। जल की राशि चाहे वो समुद्र हो, चाहे वो तालाब हो, कुआं हो, बाबली हो, तालाब हो, ये सभी जल की राशि जहां बहुत ज़्यादा है, ऐसी जगहों से ऐसे व्यक्तियों को बचे रहना चाहिए, थोड़ा दूर ही रहना चाहिए। इसमें किलोल या खेल नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्राणों का संकट यहाँ पर आ सकता है, मरने का भय ऐसे लोगों को यहाँ पर बन सकता है। और ऐसे व्यक्तियों के स्वभाव जो है वो इस प्रकार से यहाँ पर हो जाता है कि ऐसे व्यक्ति स्वभाव से बात बात पर और स्टेप स्टेप पर बहुत आपत्ति करने वाले होते हैं। हर एक बात को लेकर के शंकालु बुद्धि होती है, शंका करते हैं हर एक चीज़ पर। कुछ भी चीज़ आप बताएंगे तो उस पर दस प्रकार की शंका आपको गिना देंगे, ऐसा नहीं, ऐसा हो जाएगा तो, ऐसा हो जाएगा तो। तो इस प्रकार से जो है वो अपने जीवन में आ, कई तरह की परेशानी अपने जीवन में खड़ी कर लेते हैं। हालांकि इनके पास में बहुत सारा धन और वैभव से युक्त होते हैं, लेकिन आ, ये जो है इतना सब कुछ होने के बावजूद भी इतने शंकालु होते हैं और इनका जो मृत्यु का कारण जो है जल बन सकता है। तो इसलिए दोस्तों जल से थोड़ा दूर रहें और अपने यदि राहु आपके सेकंड हाउस में है या फिर एट्थ हाउस में है या सेवन्थ हाउस में है या फोर्थ हाउस में है दोस्तों, या फिर ट्वेल्थ हाउस में है, तो दोस्तों यहाँ पर राहु की रेमेडीज़ करना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि चौथे में यदि है, सातवें में यदि है, तो ऐसे व्यक्तियों को माता पिता का सुख नहीं मिलता और दूसरे सातवें में होने से पत्नी के साथ में या पति के साथ में जो इनका वैवाहिक जीवन है वो खराब हो जाता है, कष्ट में हो जाता है और जीवन खराब हो जाता है। उसके बाद में यदि राहु पांचवें घर में हो और पांचवें घर में विशेषकर हो, तो ऐसी स्थिति में आ, ऐसी स्थिति में जो है राहु इनके जीवन को खराब कर देता है, शंकालु बना देता है, मरने का भय बहुत ज़्यादा इनके साथ में बना रहता है। तो ऐसे लोगों को जो है राहु की रेमेडीज़ करनी चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि राहु की रेमेडीज़ आपकी वैदिक रूप से हो और आप करवाना चाहते हैं जिससे कि आपको शांति मिले और आपको जो है आपका जीवन बच सके, आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग जैसी चीज़ें जो पति पत्नी में है वो दूर हो सके, माता पिता का धन वैभव ये सब चीज़ें, माता पिता का प्यार आपको मिल सके, तो उसके लिए आपको रेमेडीज़ करवानी होगी। उसके लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर आप हमें कॉल कर सकते हैं आपके ग्रह शांति के लिए, यज्ञ के लिए।
या किसी और बात पर विचार विमर्श आपको करना हो, कुंडली से संबंधित कुंडली को एनालिसिस करना हो, इन सभी चीज़ों के लिए आप हमें कॉल कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए और हम आपके प्रश्न के अनुसार आपको उत्तर या फिर रेमेडीज़ करके देंगे या बताएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।